नमस्कार, मैं आंचल आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Health Meter में। कल 17 सितंबर है और सर्व पितृ अमावस्या है। ये श्राद्ध का अंतिम दिन होता है, इसलिए ये पितरों की विदाई का दिन माना जाता है। पहले हम पितरों का स्वागत करते हैं कि वो हमें आशीर्वाद देने आए और फिर अमावस्या के दिन हम उन्हें विदाई देते हैं ताकि वो जहाँ से आए हैं वापस चले जाएं। शास्त्रों के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि इस दिन उन पितरों का श्राद्ध कर्म किया जाता है जिनकी मृत्यु तिथि ज्ञात नहीं होती। इसके अलावा यदि किसी का श्राद्ध भूल गए हैं तो इस दिन उनका श्राद्ध किया जाता है। जब श्राद्ध पक्ष प्रारंभ होता है तो मृत्यु लोक से पितृ धरती लोक पर आते हैं, अपनी संतानों से मिलने आते हैं, उनका ध्यान देने आते हैं और अमावस्या के दिन वो वापस चले जाते हैं। माना जाता है व्यक्ति श्रद्धा और विश्वास से नमन कर पितरों को विदा करते हैं, उनके घर में सुख शांति का आगमन होता है, उनके घर में पैसे की कभी कमी नहीं रहती और पितरों का आशीर्वाद उन्हें लगता है। अगर उन पर पितृदोष हो वो भी ख़त्म होता है। तो इस दिन मैं आपको एक उपाय बताने जा रही हूँ जो कि पीपल के वृक्ष पर आपको करना है। सर्वप्रित जो अमावस्या के दिन पितरों की शांति के लिए और उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए गीता में सातवें अध्याय का पाठ करना भी अच्छा माना जाता है। इस दिन पीपल की सेवा और पूजा करने से जो हमारे पितृ होते हैं ये प्रसन्न होते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको एक लोटा लेना है, उसमें आपको दूध और पानी डालना है और उसमें काले तिल डालें आप, शहद डालें और जौ डालें। काले तिल डालें, शहद डालें और जौ डालें, ठीक है। दूध और पानी, काले तिल, शहद और जौ डालें और इसे आपने क्या करना है कि पीपल के पेड़ पर आपको इसे चढ़ाना है। आप जल सुबह के समय 12 बजे तक भी चढ़ा सकते हैं, उसके बाद शाम के समय भी चढ़ा सकते हैं। इसके बाद एक दीपक जला दें। दीपक चाहे देसी घी का हो और चाहे वो सरसों के तेल का हो, वो इच्छा अनुसार आपको वहाँ दीपक जलाना है। pitrapaksh की अमावस्या पर ज़रूरतमंद को धन और अनाज का दान करना चाहिए। कपड़े का दान बहुत अच्छा माना जाता है, गौशाला में दान बहुत अच्छा माना जाता है। और यहीं अगर आप मुख्य द्वार पर या घर की छत पर दिया जलाएं, घी का दिया जलाएं, ऐसे करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है और चारों तरफ पॉजिटिव एनर्जी रहती है। ये उपाय कोई भी कर सकता है, जिसे तारीख नहीं पता वो भी कर सकता है, ठीक है। और ये ज़रूर करिए ताकि आपके पितृ प्रसन्न होकर जाएं।
आप सब जानते हैं कि मैं एस्ट्रोलॉजी रिलेटेड वीडियोस भी अपलोड करती हूँ। तो अगर कुंडली रिलेटेड आपका कोई सवाल है, क्योंकि हमारी लाइफ में जितने भी दुख आते हैं, चाहे वो पैसे से रिलेटेड हो, शादी में देरी हो या संतान में देरी हो या नौकरी से संबंधित कोई दिक्कतें हों, जब कुंडली के उपाय हम करते हैं जो कि बहुत आसान होते हैं तो वो करने से हमारी प्रॉब्लम्स दूर हो सकती हैं। अगर आपके पास अपनी जन्म कुंडली नहीं है या सही जन्म तारीख, जन्म समय नहीं है, तब भी आपकी कुंडली तैयार हो सकती है। कुंडली देखने के हमारे चार्जेस हैं, आप नीचे दिए नंबर पर हमें व्हाट्सएप मैसेज करें। मैं उम्मीद करूंगी ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आंचल फिर मिलूंगी आपके अपने चैनल Health Meter में नई वीडियो के साथ। मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, गुड बाय।